जय हिंद फ्रेंड्स, तो हम आपके लिए लेकर आए हैं बीएससी पार्ट फर्स्ट एग्जामिनेशन 2023-24 के लिए जो आप लोगों का एग्जाम होने वाला है उसके लिए मैं जूलॉजी का पेपर फर्स्ट लेकर आया हूँ लेकर आया हूँ लोअर नॉन कॉर्डेटा का। ये आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि अब आप लोगों के एग्जाम जल्द ही होने वाले हैं, आप लोगों की स्कीम आ चुकी है, तो आप लोगों के एग्जाम के लिए ये Question Paper इंपॉर्टेंट होगा, हेल्पफुल होगा, जिससे आपको अंदाजा लग जाएगा कि आपसे किस प्रकार के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। तो सबसे पहले आप को निर्देश दिए गए हैं, तो ये निर्देश सभी पेपर में दिए जाते हैं, तो इनको हम छोड़ते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं खंड आ में, जिसमें आपके इस खंड के सभी प्रश्न अनिवार्य होंगे और प्रत्येक प्रश्न आपका 3 अंकों का होगा। जिसपे आपका पहला क्वेश्चन है मोनोसिस्टिस क्या होता है, इस पर आपको टिप्पणी लिखनी है। साइकॉन का अंतः कंकाल क्या होता है। इसके बाद है सी क्वेश्चन, ओबेलिया मेडूसा क्या होता है। नेक्स्ट है युगलुग्ना में स्वपोषण कैसे होता है। ये आपको इन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है, लगभग आपका आधा पेज भरना चाहिए, इतना लगभग आपको लिखना है, तब आपको यहाँ पर 3 नंबर मिल पाएंगे। इसके बाद है फेसियोला के स्वतंत्र रूप से तैरने वाले लार्वा के बारे में आपको लिखना है। इसके बाद इसी का एफ पार्ट आ जाता है, एनकाइलोस्टोमा का रोग जनन क्या है, तो इस पर आपको टिप्पणी लिखनी है। जितने क्वेश्चन आपसे पार्ट फर्स्ट में खंड आ में पूछे जाते हैं सेक्शन ए में, जिसका प्रत्येक क्वेश्चन आपका 3 होता है, 3 नंबर का होता है, और ये सभी क्वेश्चंस आपके कंपलसरी आपको सॉल्व करने होते हैं। इसके बाद खंड बा आ जाता है, जिसमें आपकी क्या होंगे, जिसमें आपकी लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस होंगे। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको यहाँ पर बीएससी से रिलेटेड सभी जानकारी सबसे पहले और मॉडल पेपर सबसे पहले इस चैनल पर आपको मिलेंगे। तो उससे चलिए, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक भी करिएगा। तो यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन हमारा है, मोनोसिस्टिस के जीवन चक्र का सचित्र आपको वर्णन करना है। यहाँ पर आपको 2 प्रश्नों के ओनली उत्तर देने हैं, जिसमें से आपका प्रत्येक प्रश्न कितने अंकों का होगा, प्रत्येक प्रश्न आपके 8 अंकों का होगा। यहाँ पर इंग्लिश में भी देख लेते हैं, तो यहाँ पर इंग्लिश में describe life cycle of Monocystis, draw diagram also. इसके बाद इसी का थर्ड क्वेश्चन आ जाता है, साइकॉन में पाई जाने वाली विभिन्न कोशिकाओं का विस्तृत वर्णन कीजिए। इसमें क्या पूछा गया, इसमें जो साइकॉन है उसके अंदर जो विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं उसका आपको विस्तृत रूप से वर्णन करना है, क्योंकि यहाँ पर आपसे 8 नंबर का प्रश्न पूछा गया है तो 8 नंबर के हिसाब से आपको यहाँ पर लिखना होगा। Describe in detail the different types of cells found in Sycon.
इसके बाद नेक्स्ट है मेटाजेनेसिस क्या है, ओबेलिया में पाई जाने वाली मेटाजेनेसिस का वर्णन कीजिए। तो यहाँ पर what is metagenesis, describe the metagenesis found in Obelia. तो मेटाजेनेसिस क्या है इसके बारे में सबसे पहले आपको लिखना है। इसके बाद इसमें पाई जाने वाली ओबेलिया में पाई जाने वाली जो मेटाजेनेसिस है उसका आपको यहाँ पर वर्णन करना है। इतने करने पर आपको 8 नंबर मिलेंगे। ध्यान रखेंगे आपको प्रश्न के खंड को और उसके जो निर्देश है उसको पढ़ना जरूरी। जैसे इसमें आपको ओनली 2 प्रश्न करने हैं। आपको यहाँ पर देखिए हमसे कितने क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, 1 2 3 4। तो यहाँ पे आपको टोटल 4 क्वेश्चंस आपसे पूछे गए हैं। क्या है, 4 क्वेश्चंस पूछे गए हैं, उनमें ओनली आपको 2 करने हैं। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट है टीनोफोरा के लक्षण क्या है, फाइलम टीनोफोरा का वर्गीकरण विस्तार से लिखिए। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या लिखना है, टीनोफोरा के लक्षण क्या है। इसके बाद फाइलम टीनोफोरा का वर्गीकरण विस्तार से लिखिए, ये आपको यहाँ पर लिखना है। तो what are the character of Ctenophora, describe the classification of phylum Ctenophora. इसके बाद खंडशा यानी कि सेक्शन सी, जिसमें आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस आते हैं। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दीजिए, प्रत्येक प्रश्न 8 अंकों का होगा। तो यहाँ पर भी आपको 2 प्रश्न देने हैं, 2 प्रश्नों के आंसर देने हैं, प्रत्येक क्वेश्चन आपका 8 नंबर का होगा। इसमें आपका पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 6 से शुरुआत होती है, फैसियोला के जीवन चक्र का विस्तृत वर्णन कीजिए। तो यहाँ पर इसको आपको फैसियोला के बारे में भी लिखना है और उसका जीवन क्या, उसके जीवन के कितने कितने चक्र होते हैं, यानी कि किस किस पद पर क्या होता है, क्या प्रोसेस है, वो आपको लिखना है। साथ में उसका डायग्राम भी आपको बनाना होगा, तभी आपको 8 नंबर मिल पाएंगे। Describe in details the life cycle of Fasciola. इसके बाद नेक्स्ट है फेशियोला तथा टीनिया के परजीवी लक्षणों पर प्रकाश डालिए। Throw light on parasitic adaptations in Fasciola and Taenia. तो यहाँ पर क्या करना है, फेशियोला और टीनिया के जो परजीवी लक्षण है उस पर आपको लिखना है। तो ये आपको करना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनकाइलोस्टोमा को हुकवर्म क्यों कहते हैं? एनकाइलोस्टोमा की संरचना एवं जीवन चक्र का वर्णन कीजिए। तो यहाँ पर क्या करना है, एनकाइलोस्टोमा को हुकवर्म क्यों कहते हैं? Why Ancylostoma is known as hookworm. Ancylostoma की संरचना एवं जीवन चक्र का वर्णन कीजिए। Describe the structure and life cycle of एनकाइलोस्टोमा। तो ये क्वेश्चन आपको दिया गया है। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन हमारा बचता है, नर व मादा एस्केरिस के जनन अंगों का वर्णन कीजिए तथा दोनों में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पर क्या है, नर व मादा के जो एस्केरिस है उनके जनन अंगों का आपको वर्णन करना है तथा दोनों में क्या डिफरेंस है, क्या अंतर है वो आपको बताना है। Describe the reproduction system of male and female Ascaris, mention difference between the two. तो इन दोनों के बीच आपको डिफरेंस बताना है। तो यहाँ पर भी आपको चार टोटल कितने क्वेश्चन दिए गए हैं, टोटल यहाँ पर आपको फोर क्वेश्चन दिए गए हैं, जिनमें से आपको ओनली टू क्वेश्चंस करने हैं और पर क्वेश्चन करने पर आपको एट नंबर से दिए जाएंगे। तो ये था आपका Question Paper. अगर आपको ये Question Paper समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपको इसकी पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो वो भी हम आपको बता देते हैं कहाँ से आपको पीडीएफ डाउनलोड करनी है। तो सबसे पहले आ जाना है आपको गूगल पर आएंगे, यहाँ पर आपको सर्च करना है। क्या सर्च करेंगे, यहाँ पर आपको सर्च करना है Hindustan Knowledge. क्या सर्च करेंगे, Hindustan Knowledge आपको सर्च करना है। तो जैसे ही आप Hindustan Knowledge सर्च करेंगे तो आपका पेज कुछ इस प्रकार ये ओपन होकर आ जाएगा। तो आपको इसके होम पेज पर सिंपली क्लिक करना है। क्या करना है, इसके होम पेज पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग होम पेज पर क्लिक करेंगे तो आपका इंटरफेस कुछ इस प्रकार यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको बीएससी मॉडल पेपर 2023 पीडीएफ यहाँ पर आपको सभी दिख जाएंगी। यहाँ पर साइड में यहाँ पर अभी क्लास ट्वेल्थ टेंथ आ रहा है, हम इसको ऐड कर देंगे बीएससी, तो आपको यहाँ पर दिखने लगेगा। तो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पर आपको सर्च बार का ऑप्शन दिख रहा है, सर्च बार के ऑप्शन पर सर्च करके भी आप लोग कर सकते हैं। तो जैसे ही हम लोग इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपका पेज खुल के आ जाएगा previous year Question Paper के लिए। तो यहाँ पर आपको देखिए जूलॉजी का जो लोअर नॉन कॉर्डेटा का है ये Question Paper यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये Question Paper आपके एग्जाम के लिए है, तो यहाँ से आप लोग इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।